असलाम लेकुम आज हम रेश्टोरेंट इस्टाइल शाही पनीर बनाएंगे यह बहुत ही डिलीश्यस और तेश्टी बनता है बहुत मज़े का लगता है सभी को बहुत पसंद आता है साथ में हम गार्लिक लच्छा पराठा भी बनाएंगे शाही पनीर के साथ गार्लिक पराठे का बेस्ट कॉम्बिनेशन है यह बहुत मज़े का लगता है तो चलिए बनाते हैं आपने भी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करें और जादा जादा शेयर करें लच्छा पराठा बनाने के लिए आट गूत लेता है तीन कप गेहूं का आटा लिया है आप मैदा भी ले सकते है इसमें एड़ करेंगे एक चमग नमाग एक चमग सिगर एड़ करेंगे और आदा चमग बेकिंग पाउडर एड़ करेंगे आटे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे देखे सभी चीज़े आटे में अच्छे से मिक्स हो गई है एक कब दही लेंगे और इसे आटे में मिक्स कर लेंगे दही हम नॉर्मल टेंपरेचर की लेंगे थंडर दही नहीं लेंगे देदे ही आटे में अच्छे से mix हो गई है थोड़ा गुनगुना पारी लेंगे और थोड़ा थोड़ा add करेंगे और इसका एक soft आटा तयार करेंगे ना तो बहुत जादा tight करेंगे और बहुत जादा soft भी नहीं रखेंगे आटे को 4-5 मिनट अच्छे से गूथने के बार इसके ओपर थोड़ा सा oil लगाएंगे और cover करके रख देंगे आटा रेष्ट कर रहा है तो हम शाही पनीर बना लेता है शाही पनीर बनाने के लिए मैंने 2 प्याज लिए और 4 टमाटर लिए हैं अगर हम 2 प्याज लेंगे तो 4 टमाटर डालेंगे जितनी प्याज लेंगे उसका double हमें टमाटर डालना होता है प्याज को न हम रफली कट कर लेंगे और टमाटर को भी कट कर लेंगे मैंने प्याज और टमाटर को रफली कट कर लिया है और द्रक को भी बारे कट कर लिया है तो चलिए बनाते हैं एक पैन लेंगे इसमें एक चमच ओईल डालेंगे एक बड़ा चमच बटर एड़ करेंगे और साथे एड़ करेंगे खड़े मसाले एक चमच जीरा एड़ करेंगे एक तेजपता एड़ करेंगे एक बड़ी हिलाईची एक पीस दार्चीनी का एड़ करेंगे चार से पांच लोंग एड़ करेंगे तीन से चार हरी लाइची, आदा चम्मच, काली मिर्ची एड़ करेंगे और जैसे ही खड़े मसाले थोड़े फ्राय हो जाएंगे तो बागी की चीज़े एड़ कर देंगे प्याज एड़ करेंगे, अद्रक और लहसुन भी एड़ कर देंगे और इने थोड़ा सा फ्राय कर देंगे देखिए, प्याज थोड़ी सोफ्ट हो गई है इसमें एड़ करेंगे 4-5 हरी मिर्च, जिसे मैंने बीच से कटकर लिया है 4-5 सूखी लाल मिर्च एड़ करेंगे और साथ ही टमाटर भी आड़ कर देंगे, जो हमने कट करके रखे थे, आधा चमश नमक आड़ करेंगे, बहुत जादा नमक आड़ नहीं करेंगे, आधा चमश ही आड़ करना है, जिससे टमाटर अच्छे से सोफ्ट हो जाएंगे, 15-16 काजु आड़ करेंगे, अच्छे से मि अच्छे से मेश हो रहे हैं फ्लेम को ओफ करेंगे और अदंडा कर लेंगें दिखिंगे हमारा मिक्षे ठंडा हो गया है इसे हम गृइंड करेंगे एक गृइंडिंग जार लेंगे और पूरे को उसमें ट्रांसपर कर लेंगे दो से तीन चमच पानी एड़ करेंगे, बहुत जादा पानी एड़ नहीं करेंगे और इसका एक स्मूध पेष्ट बना लेंगे दिखिए ग्राइंड हो गया है, मैं आपको दिखा देते हूं कितना स्मूध पेष्ट बनाया है, ऐसा ही हमें चाहिए था, तो चलिए बना लेते हैं एक पैन लेंगे, इसमें एड़ करेंगे एक चमच ओईल और एक बड़ा चमच बटर या घी एड़ करेंगे जैसे गरम हो जाएगा, एक चोथा ही चमच हल्दी पाउडर एड़ करेंगे एक बड़ा चमच कश्मीजी लाल मिर्ची एड़ करेंगे, इसे ने कलर बहुत अच्छा आएगा फ्लिम को एकदम लो रखेंगे, दो से तीन हरी मिर्ची एड़ करेंगे, जिसे मैंने बीच से कट कर लिया है और साथ ही एड़ करेंगे टमाटर और प्यास का पेष्ट जो हमने भी तयार करके रखा था वो चलाते हुए अच्छे से मिक्स करेंगे और आधा कप पानी एड़ करेंगे, मैंने जार में पानी डाल गया ना, उसे अच्छे से घुमा के उसी में डाल दिया है जिससे हमारा पेष्ट वेष्ट नहीं होगा इसमें बोईल आने लगा है, कवर करके पकाएंगे, नहीं तो सारे में छीटे छीटे उड़ेंगे, भाव ज़्यादा उड़ता है यह तीन से चार मिनट हो गई है, खोल लेता है और इसमें बीच बीच में चलाते रहेंगे, कहीं नीचे न लग जाए इसमें एड़ करेंगे आधा चमश नमक, आधा चमश नमक हमने पहले भी एड़ किया था और आधा चमश चीनी एड़ करेंगे चीनी से यह बिल्कुल भी मीठा नहीं होगा, इसका टेस्ट बढ़ जाएगा आदा चमच गरम मसाला एड़ करेंगे, एक चमच कसूरी मेथी एड़ करेंगे, जैसे मैंने रोष्ट कर लिया था, मिक्स करेंगे, मैंने 400 गराम पनीर लेकि उसे कट कर लिया है, यह एड़ करेंगे, पूरा पनीर एड़ कर देंगे और हलके हाथों से मिक्स करेंगे, आपना तो पनीर को fry भी कर सकते हैं, मुझे ऐसी पसंद है, तो मैं ऐसे यह एड़ कर रहे हूँ, बारिक कट अहरधनिया एड़ करेंगे, मिक्स करेंगे और कवर करके दो मिनिट तक और पकाएंगे, फिलेम को लो रखेंगे, बहुत जादा पकाने की जरूरत नहीं है, गरेवी हमाई तयार है, थोड़ा से पकाने से पनीर के अंदर गरेवी का फ्लेवर आ जाएगा, इसका टेस्ट बढ़ जाएगा, देखिए, दो मिनिट हो गई है, खोल लेता है, माशालला हमारा बहुत ही टेस्टी शाही पनीर बना था, ओपर से डालेंगे क्रीम, यह औप्शनल है, अगर आपको नहीं पसंद है, तो आप इसकी भी कर सकते हैं, मगर इसे गरेवी का टेक्चर एकदम चेंज हो जाता है, इसे शाही पनीर का टेस्ट बढ़ जाता है, और बहुत मज़े का लगता है, मिक्स करेंगे, देखिए यह पनीर तैयार है, इसे कवर करेंगे, कवर करके साइड में रख देंगे, चलिए गार्लिक प्राठा बना लेता है, मैंने बटर को थोड़ा से मेल्ट कर लिया है, इस अच्छे से सेट हो गया है, एक पेडा लेंगे, पेडा हम नॉर्मल साइज का लेंगे, ना तो बहुत जादा बढ़ा लेंगे, और नहीं बहुत जादा छोटा लेंगे, जैसे हम नॉर्मल रोटी बनाते हैं, उसी तरह का पेडा लेंगे, देखिए बन गया है, आटे से ड पेष्ट लगाएंगे जो हमने बटर गार्लिक और हर दिने का पेष्ट बना के रखा था और चार तरफ अच्छे से लगाएंगे इसके उपर मैधर डश्ट करेंगे और इसे न हम फोल्ड कर लेंगे एक बार आगे को फोल्ड करेंगे फिर पीछे की साइड ले जाएंगे इसे फोल्ड कर लेंगे यह बहुत ही अच्छा लच्छा पराठा बनता है उसके लच्छे पूरे अलग हो जाते हैं हाथ से हलका से दबाएंगे और मैदे से डश्ट करेंगे इसे बेल लेंगे बहुत जादा प्रेशर नहीं लगाएंगे हलके हाथों से बढ़ा करेंगे द पर आपको सेख के दिखा देती हूं अभी हम इसे टशनी करेंगे जैसे थोड़ा से सिख जाएगा ना उसके बाद साइट टन करेंगे साइट टन कर देते हैं ओपर की तरफ और लगाएंगे थोड़ा दबाते हुए ओई लगाएंगे जिसे अच्छे से शिख जाएगा बहुत ही खस्ता और केस भी प्राठा बनता है बहुत मज़ेका लगता है आप एक बात जुरू बनाएगा इन्शालला आपको पसंद आएगा प्राठा दोनों तरफ से अच्छे से सिग्या है निकाल लेते हैं देखे मैंने सभी प्राठे तयार कर लिया है चलिए मैं आपको शाही पनीर भी डिश आउट करके दिखा देती हो उपर से थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे अच्छे से चलाएंगे और डिश आउट करेंगे यह बहुत ही मज़े का शाही पनीर और गार्लिक पराठा बनता है आप एक बात जुरू बनाएगा इन्शालला आपकी फैमली को पसंद आएगा अगर आपको मेरी शाही पनीर और गार्लिक पराठी की रैसी भी पसंद आए तो प्लीज लाइक करें शेयर करें फ्रेंड्स और फैमली के साथ चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को हिट करें जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए आपकी क कोई भी वीडियो मिसना हो आला हाफीज